हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले जो Syrup होते हैं, जो Suspension होते हैं। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम इनके बारे में बात करेंगे कि बच्चों को ऐसे कौन से Syrup हैं जो आपके घर में होना ज़रूरी है और कौन से Syrup उनको कब दिए जाते हैं। गाइस, अगर हम पहली Syrup की बात करें, पहले Suspension की बात करें तो आप ये देख सकते हैं oflox oz के नाम से आता है, जिसके अंदर ओफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल का Suspension रहता है, मतलब कि Syrup फॉर्म में मेडिसिन होती है। दोस्तों, अगर हम इसके यूजेस को देखें तो इस ये पैरासाइटिक इन्फेक्शन जब बच्चों को हो जाता है कि बच्चे कुछ गंदा खा पी लेते हैं, कुछ कंटामिनेट खा लेते हैं, तो उससे क्या है, बच्चों को पैरासाइटिक इन्फेक्शन हो जाते हैं, जिसमें रिंगवॉर्म इन्फेक्शन होना, पेट के कीड़े होना, तो ऐसी समस्या को ये मेडिसिन ठीक करती है। दोस्तों, नेक्स्ट कंडीशन की बात करें तो अगर किसी बच्चे को बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है पेट का, कि उसको जो है डायरिया जैसी कंडीशन आ रही है इन्फेक्शन फैलने की वजह से, या एब्डोमेन का इन्फेक्शन है, या फिर इंटेस्टाइन वगैरह का इन्फेक्शन है, आंतों में इन्फेक्शन हुआ है, तो उसके लिए भी काफ़ी अच्छे से ट्रीटमेंट करता है। दोस्तों, ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है जो बच्चों में होने वाले पैरासाइटिक इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन और बच्चों के दांत में या मसूड़ों में किसी तरह का इन्फेक्शन हुआ है तो उसको ठीक करती है। गाइज, नेक्स्ट मेडिसिन की अगर हम बात करें तो ये हो जाती है सिफिक्सिम, जो कि सिफिक्सिम के टैबलेट और Suspension दोनों तरह की मेडिसिन आती है मार्केट में, मतलब कि इसके Syrup भी आते हैं और इसके टैबलेट भी आते हैं। और गाइज, ये अपने काफ़ी पॉपुलर नेम zifi के नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है। और यहाँ अगर हम बात करें तो ये सैफबॉन ड्राई Syrup के नाम से है, जो कि ड्राई Syrup में मेडिसिन है, मतलब ड्राई Syrup की फॉर्म में है। और सिफिक्सिम एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। दोस्तों, एंटीबायोटिक मेडिसिन का मतलब है कि बॉडी के अंदर सभी तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करती है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने वाली मेडिसिन होती है। दोस्तों, जब किसी बच्चे को ईयर इन्फेक्शन हो जाता है या लंग्स का इन्फेक्शन हो जाता है, जिसको कि निमोनिया भी कहते हैं, इसके अलावा किसी को मेनिनजाइटिस जैसी प्रॉब्लम हो जाती है, बच्चे को स्पाइनल कॉर्ड का इन्फेक्शन हो जाता है, यूटीआई का इन्फेक्शन हो जाता है, यूरेटर का इन्फेक्शन हो जाता है, या बच्चों को स्किन इन्फेक्शन होता है जिसमें सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन वगैरह भी हो जाता है, तो ऐसे जो भी इन्फेक्शन होते हैं, जो ये सारे इन्फेक्शन बैक्टीरिया की वजह से होते हैं, तो ऐसे इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, ये ओरल Suspension यानी ड्राई पाउडर है, जिसको ओरल Suspension की फॉर्म में तैयार करके इस कैप की मदद से बच्चों को दिया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि एंटीबायोटिक मेडिसिन है, सिर्फ पीडियाट्रिक यूज़ के लिए है, बच्चों के लिए है, और बच्चों के शरीर में होने वाले जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं उनको काफ़ी अच्छे से ट्रीटमेंट करती है। तो ये जो एंटीबायोटिक मेडिसिन है वो काफ़ी पॉपुलर है और डॉक्टर के द्वारा बच्चों को काफ़ी दी जाती है। गाइज, नेक्स्ट मेडिसिन की अगर हम बात करें तो ये हो जाती है मेटोक्लोप्रामाइड Syrup, जो कि ये Syrup की फॉर्म में मेडिसिन आप देख सकते हैं, perinorm के नाम से मार्केट में आपको मिलती है, जिसका कंपोजिशन होता है मीटोक्लोप्रामाइड हाइड्रोक्लोराइड, जो कि उल्टी को रोकने के लिए एक बहुत अच्छी दवाई होती है। तो गाइज़ अगर किसी को हार्टबर्न की समस्या आ रही है, मिडाइजेशन हो रहा है या फिर वॉमिटिंग हो रही है, नोजिया हो रहा है, तो ये सारी समस्याओं को ट्रीटमेंट करती है। गाइज़ अगर के बच्चा जो है कुछ खाता है, उल्टी कर देता है, दूध पलट देता है, उसको डाइजेशन ठीक से नहीं हो पा रहा है, उल्टी आ रही है और साथ में मितली जैसी समस्या है, बच्चा बार बार आपका दूध पलट देता है, तो डॉक्टर उसको perinorm जो है Syrup देते हैं। perinorm Syrup का काम होता है कि ये बच्चों में होने वाली ये उल्टी, मितली, इंडाइजेशन जैसी जो भी समस्याएं होती हैं इनको ट्रीटमेंट करता है, मतलब कि इनको क्योर करता है। दोस्तों ये साठ एम एल का पैक है, इप्का कंपनी इसको बनाती है और जब भी आप इसको ख़रीदें इसका एम आर पी वगैरह चेक कर लें, पचास से साठ रुपये में आपको ये मेडिसिन जो है मिल जाती है। तो आप इसको अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। और गाइस जितनी भी मेडिसिन आप कभी भी लाते हैं सबका एक्सपायरी वगैरह ज़रूर चेक कर लें, जिससे आप कोई ख़राब मेडिसिन ना लाएँ और आपके बच्चों को ख़राब मेडिसिन ना मिले। तो गाइस नेक्स्ट मेडिसिन हो जाती है डाइसाइक्लोमीन एंड साइमेथिकॉन का Suspension, जो कि अगेन एक Syrup होता है, मतलब कि Suspension होता है। ब्लू क्रॉस कंपनी इस मेडिसिन को बनाती है और अपने बहुत पॉपुलर नेम मेफ्टाल के नाम से आपको मिलता है। तो कहीं आपको मेफ्टाल फोर्ट के नाम से मिल जाता है, कहीं मेफ्टाल स्पास के नाम से मिलता है। तो मेफ्टाल स्पास और मेफ्टाल फोर्ट का जो कंपोजिशन है वो थोड़ा सा चेंज रहता है। तो इस मेडिसिन को आप लाते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो आपके डॉक्टर बताते हैं उसी हिसाब से लेके आएँ। दोस्तों बात करें इस मेडिसिन के यूजेस और बेनिफिट्स की, तो इस मेडिसिन का जो मेन काम है वो अगर किसी बच्चे के पेट में एब्डोमिनल क्रैम्प आ रहे हैं, मतलब कि पेट में जो है ऐंठन मरोड़न हो रही है, बच्चे को उल्टी जैसी फीलिंग आ रही है, बच्चे उल्टी कर रहे हैं बार बार, बहुत ज़्यादा इनके पेट में गैस बन रही है, एसिडिटी हो रही है और पेट जो है फूल रहा है, पेट का भारीपन हो रहा है बच्चों को, तो ऐसी सभी समस्याओं को ट्रीटमेंट करता है। और गाइज़ अगर हम बात करें इसके और बेनिफिट्स की, तो कभी-कभी क्या होता है कि जब बच्चों को पैरासीटामोल वगैरह से बुखार नहीं उतरता है तो उस समय डाइसाइक्लोमीन और पैरासीटामोल के कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन भी बच्चों को दी जाती है, जो कि बुखार के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। तो ओवरऑल अगर हम यहाँ इस मेडिसिन की बात करें तो इसका जो काम है वो पेट से संबंधित है कि जब बच्चों को पेट में ऐंठन मरोड़न होती है, पेट में मरोड़ चलती हैं और बहुत ज़्यादा दर्द होता है, बच्चे काफ़ी परेशान होते हैं, तो ऐसी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। दोस्तों इस मेडिसिन को दो वीक से ज़्यादा बिल्कुल भी ना दें और हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह से मेडिसिन दें। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। तो गाइज़ ये था आज की इस वीडियो में कुछ Suspension, कुछ Syrup के बारे में जानकारी, जो कि नॉर्मल Common Syrup होते हैं और आपके घर में होना काफ़ी ज़रूरी है अगर आपके घर में नन्हे मुन्ने बच्चे हैं और ऐसे Common Syrup हैं जो कि डॉक्टर के द्वारा काफ़ी दिए जाते हैं। तो ये सारे जो Syrup हैं वो आपके बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदा करते हैं। और गाइज़ इन सभी मेडिसिन को जब आप बच्चों को देते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि बच्चों को अगर कोई साइड इफ़ेक्ट आते हैं, जैसे बच्चे उल्टी कर देते हैं, बार बार रोते हैं, या बच्चों को स्किन के रैशेस आते हैं, बच्चे जो है बहुत ज़्यादा सोते हैं, या फिर बच्चे खाना ठीक से नहीं खा पाते हैं, या फिर बच्चों को सांस लेने में तकलीफ़ होती है, मुंह का सूखापन वगैरह रहता है, तो ऐसे साइड इफ़ेक्ट आते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर को बताएं, जिससे उनको किसी तरह का नुकसान ना हो, डॉक्टर मेडिसिन को एडजस्ट करके दे सकें। और सभी सेफ्टी टिप्स को फॉलो करें। दोस्तों ये जो मेडिसिन होती हैं इनको हमेशा धूल धूप सनलाइट से बचा के रखें, इनको एक सही कंडीशन पर स्टोर करें, सही रूम टेम्परेचर पर रखें जिससे मेडिसिन ख़राब ना हो। और गाइज़ आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी आप बच्चों को मेडिसिन देते हैं इस मेजर कप की मदद से मेडिसिन दें। इस पर जो एम एल के निशान लगे होते हैं तो डॉक्टर जितने एम एल मेडिसिन बताते हैं उतने एम एल मेडिसिन को माप के दें, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो गाइज़ ये था आज की इस वीडियो में कुछ Common Suspension Syrup का एक जानकारी वीडियो जो कि बच्चों के लिए बहुत ही यूज़ किए जाते हैं। उम्मीद है दोस्तों कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर करें, आपके अपने चैनल UNIQUE MEDICINE को सब्सक्राइब करें और देखते रहें ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो। आपसे मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।